जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel YK math and science classes में। आज हम आपका लाए हैं Bharat ka bhoogol जो आपका class 10th का होगा एनसीईआरटी का, तो पार्ट सेकंड लाए जिसमें हम कृषि, निर्माण उद्योग, आपका परिवहन पढ़ेंगे जिसमें सड़क भी आएगा, तो ये सभी, और फिर हम पढ़ेंगे उसके नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे बिहार का स्पेशल। तो आज हम देख लेते हैं ये आपका बताए भारत के लिए। तो स्टार्ट करते हैं क्लास, और जो भी आप वीडियो देख रहे हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं क्लास। अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन रबी फसल है? देखिए पूरा वीडियो देखिए तो बहुत सा आपका यहाँ पर लघु उत्तरीय प्रश्न भी बन जाएगा, आपको याद करने की जरूरत नहीं होगा। कौन रबी फसल है? तो रबी फसल जो जाड़े में बोई जाती है, जाड़े में बोई जाती है यानी हम कहते हैं अक्टूबर नवंबर में, और क्या मार्च अप्रैल में काटी जाती है, उसी को हम रबी फसल कहते हैं। और जैसे देखिएगा गेहूँ, गेहूँ क्या होगा आपका रबी फसल हो गया। गेहूँ के साथ क्या आ जाएगा, मटर आ जाएगा, सरसों आ जाएगा। याद रखिएगा गेहूँ के साथ आप फसल जो भी देखते हुए हैं, बिहार के सभी छात्र जानते हो गेहूँ के साथ कौन कौन सी फसल होती है, जौ होती है, तो वो सभी आपका रबी फसल आ जाएगा। खरीफ फसल जो जून जुलाई यानी वर्षा में बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में काटी जाती है, उसको हम खरीफ फसल कहेंगे। जिससे देखिएगा धान, और धान के साथ जो भी आएगा वो सभी आपका आ जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में कौन व्यावसायिक फसल नहीं है? व्यावसायिक फसल किसे कहेंगे? वैसा फसल जिसका उत्पादन केवल क्या होता है, बेचने के लिए क्या होता है, व्यावसायिक फसल या नकदी फसल कहते हैं। गन्ना, जूट, तंबाकू, गेहूं, तो इनमें कौन नहीं है ये पूछा है, तो बताएंगे आंसर क्या हो जाएगा। तो आंसर आप कहेंगे डी, क्योंकि गेहूं का उत्पादन सिर्फ बेचने के लिए नहीं खाने के लिए भी किया जाता है, जबकि जूट, तंबाकू, गन्ना का उत्पादन जो करेंगे वो बेचने के लिए करेंगे। नेक्स्ट है, रबी की फसल किन महीनों में बोई जाती है? अभी तुरंत आपको बताएं तो फटाफट आंसर बताएंगे। रबी की फसल किन महीनों में बोई जाती है? मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई, अक्टूबर, नवंबर, जनवरी, फरवरी। तो क्या बताए थे आपको? अक्टूबर, नवंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, निम्न कौन खरीफ फसल है? खरीफ फसल यानी वर्षा में बोई जाने वाली फसल को हम क्या कहते हैं? खरीफ फसल कहते हैं। तो आंसर दी देखिए ऑप्शन, गेहूँ, सरसों, चावल, मटर। फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे क्या होगा। तो देखेंगे खरीफ फसल कौन होगा, वर्षा वाले फसल जो है वो कौन है आपका? चावल है। कौन है? चावल है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दाल किस पौष्टिक अंश का भाग है? मतलब दाल किसका स्रोत है? तो दाल बताना ऑप्शन कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, वसा। फटाफट आंसर बताएंगे तो हो जाएगा आपका दाल। दाल जो होगा प्रोटीन, और सबसे अधिक जो दाल मिलता है किसमें, याद रखना सबसे अधिक प्रोटीन सोयाबीन दाल में, सोयाबीन दाल में याद रखना इसको। नेक्स्ट देखेंगे, और कार्बोहाइड्रेट देखें कोई भी अनाज है वो कार्बोहाइड्रेट का स्रोत है। और वसा देखेंगे तेलहन, तेल वाले जितने फसल है वो वसा का स्रोत है। और विटामिन डी आपको दूध आहार में पाया जाता है, ये भी याद होगा। और विटामिन डी का सबसे उत्तम स्रोत है सूरज का प्रकाश। क्या? सूरज का प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, क्वेश्चन क्या ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? केरल, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाय किस प्रकार की कृषि फसल है? रोपण, निर्वाहन, दुग्ध, रबी। बताना चाय किस प्रकार की कृषि फसल है? तो याद रखना ना, चाय, कॉफी, उसके बाद आपका गन्ना और फिर देखेंगे ये सभी आपका रोपण फसल में आ जाता है। किसमें? रबर भी आ जाएगा, ये सभी रोपण फसल में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अरेबिका और रोबस्टा किस प्रकार के फसल है? अरेबिका और रोबस्टा किस प्रकार की फसल है? देखिए आपका गन्ना, तंबाकू, कहवा और गेहूं। फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे। तो देखिए ये दोनों आपका तम क्या कहवा यानी कॉफ़ी के किस्में। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, नौ देखेंगे कि आपका इसका आंसर क्या होता है? कहवा। नेक्स्ट देखेंगे, महाराष्ट्र किस फसल की खेती के लिए प्रसिद्ध है? महाराष्ट्र किस फसल की खेती के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन देखिए धान, कपास, कहवा, जूट। इनमें से आप इनमें से ना आपका ये चार ऑप्शन है। तो फटाफट आंसर करेंगे, महाराष्ट्र किस फसल के लिए उपयुक्त है? तो देखेंगे आंसर क्या हो जाएगा, कपास। काली मिट्टी का क्षेत्र है इसलिए काली कपासी मिट्टी भी काली कहते हैं। और काली मिट्टी का दूसरा नाम आपको पढ़ाए थे रेगुर मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कौन शीतकालीन फसल है यानी ठंड वाले फसल कौन है? चावल, प्याज, गेहूं, मडुआ। फटाफट आंसर करेंगे, शीतकालीन फसल जाड़े में बोई जानी फसल तो गेहूं हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का जूट किसे क्षेत्र किसे कहा जाता है? भारत का जूट क्षेत्र किसे कहा जाता है? फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे। पश्चिम बंगाल, बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। आंसर देखेंगे, आंसर हो जाएगा आपका पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश और बिहार में रागी को किस नाम से जाना जाता है? रागी जो फसल है उत्तर प्रदेश और बिहार में किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन महुआ, मघुआ, मडुआ, मछुआ। आंसर हो जाएगा मरुआ। या देखिएगा मडुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की खेती के लिए कितना दिन पाला रहित होना चाहिए? ये काली मिट्टी के लिए जानते हो फसल है, तो करा पाला रहित मौसम कितना दिन होना चाहिए? 210 दिन, 102 दिन, 350 दिन, 143 दिन। फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे। तो आंसर देखेंगे 210 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे। क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश किस फसल के उत्पादन में अग्रणी है? आंध्र प्रदेश किस फसल के उत्पादन में अग्रणी है? तिल, तंबाकू, सरसों, नारियल। आंसर आपका हो जाएगा तंबाकू, तंबाकू। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, आपका अब देखिए निर्माण उद्योग पढ़ते हैं। राउरकेला जो लोहा इस्पात उद्योग है, राउरकेला ये जो है किस राज्य में है? उड़ीसा, झारखंड, मध्य प्रदेश और आपका पश्चिम बंगाल। फटाफट बताएंगे। उड़ीसा, ये जो आपका राउरकेला ये क्या हो जाएगा आपका? उड़ीसा में, याद रखना उड़ीसा में, याद रख लीजिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, भारत में सबसे पहले जो स्थापित लौह इस्पात कंपनी है वो कौन है? आपका भारतीय लोहा और इस्पात कंपनी इसको, टाटा लोहा इस्पात कंपनी टिस्को, बोकारो स्टील सिटी, विश्व क्या विश्वेश्वरैया लोहा और इस्पात उद्योग। फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे। आंसर देखेंगे टिस्को, टाटा, जमशेदजी टाटा ने किया था, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन छोटे क्या छोटे पैमाने का उद्योग है? मतलब छोटे पैमाने का उद्योग है, बड़ा उद्योग नहीं कह सकते। तो चीनी उद्योग तो होगा नहीं छोटा, कागज उद्योग नहीं होगा, खिलौना कह सकते हैं छोटे छोटे उद्योग हो गए, विद्युत उपकरण तो बड़े पैमाने पर होता है, तो याद रख लेना खिलौना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न कौन सा उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? कृषि पर आधारित नहीं है तो सूती वस्त्र कृषि पर आधारित, सीमेंट, चीनी, जूट, बताना क्या होगा? तो देखेंगे सीमेंट, सीमेंट आपका क्या आपका कृषि पर आधारित नहीं है। Next question, Tata iron and steel company यानी टिस्को की स्थापना जमशेदजी टाटा ने किस वर्ष किया था? अठारह सौ चौवन, उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ तेईस। फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे, क्या होगा? उन्नीस सौ सात। उन्नीस सौ सात कहाँ में किए थे? जमशेदपुर, झारखंड में, जो भी वर्तमान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपका, हम्म, पीतल बनाया जाता है। पीतल जानते हैं आपको, जब केमिस्ट्री पढ़ाए थे तो आपको बताए थे पीतल एक मिश्र धातु है, जो किसका मिश्र धातु है? तो फटाफट आंसर कमेंट कर दीजिएगा, तांबा और जस्ता का। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपा नगर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? नेपा नगर, देखिए ऑप्शन चीनी, सीमेंट, अखबारी कागज, लौह इस्पात। बताना है नेपा नगर किस न, किस खनिज के लिए, किस उद्योग के लिए जानी जाती है? तो फटाफट आंसर करेंगे, आपके स्क्रीन पर ऑप्शन है, तो फटाफट देखिए क्या का अ, सात नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, अखबारी कागज। याद रखिएगा अखबारी कागज, न्यूज प्रिंट पेपर मिल है यहाँ पर नेपा नगर, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब क्या, आ, निम्न कौन उपभोक्ता सीमेंट है? उपभोक्ता उद्योग है। देखिए उपभोक्ता उद्योग कह रहा है, उपभोक्ता यानी उपभोग करने वाला उद्योग है जिसका उपयोग किया जाए, तो चीनी, सीमेंट, अभ्रक, लौह इस्पात। फटाफट आंसर करेंगे, क्या होगा आंसर देखेंगे, अधिकतर स्टूडेंट कर देंगे क्योंकि चीनी, चीनी उपभोक्ता उद्योग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में कितने विशेष आर्थिक क्षेत्र विकसित है? देश में कितने विशेष आर्थिक क्षेत्र है? दस, सात, पंद्रह, पाँच। फटाफट आंसर करेंगे, देखेंगे आंसर आपका क्या होगा, आंसर हो जाएगा दस। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोपाल त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? Option carbon dioxide, carbon monoxide, मिथाइल आइसोसाइनाइड और क्या होगा आपका ऑप्शन सल्फर डाइऑक्साइड। बताएंगे भोपाल गैस ट्रेजेडी जो हुआ था ये किस गैस के कारण हुआ था, तो याद रख लेना है, याद रख लेना है आपका ये हुआ था मिथाइल आइसोसाइनेट, एम आई सी मिलेगा कहीं कहीं आपको। ये उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था, याद रखना उन्नीस सौ चौरासी में। भोपाल कहाँ है? मध्य प्रदेश में, ये भी याद रखना है। और दो से तीन, दो से तीन दिसंबर की नाइट की बात है, ये दो तीन दिसंबर की नाइट की बात है जब ये गैस रिसाव हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुगली जो औद्योगिक प्रदेश का केंद्र कहाँ है? हुगली औद्योगिक प्रदेश क्या आपका प्रदेश का केंद्र कहाँ है? ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन स्क्रीन पर दिख रहा है, ये सभी टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है, तो फटाफट आंसर करेंगे क्या होगा, तो आंसर हो गया कोलकाता रिसला। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, निम्नलिखित में कौन उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है? सार्वजनिक उद्योग क्षेत्र कौन है? जेके सीमेंट उद्योग, रेमंड कृत्रिम वस्त्र उद्योग, बोकारो लौह इस्पात उद्योग, टाटा लौह एवं इस्पात उद्योग। फटाफट बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। आंसर हो जाएगा देखिएगा बोकारो आपका लौह इस्पात उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली आधुनिक सूती मिल मुंबई में स्थापित की गई थी, तो वो कहाँ कहाँ क्यों किया गया था ये आपको बताना, कारण क्या था यहाँ पर। तो ऑप्शन मुंबई एक पतन था, यह कपास उत्पादन क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा था, मुंबई में पूंजी उपलब्ध थी, चौथा इनमें से सभी। तो आंसर देखेंगे इनमें से सभी हो जाएगा। मुंबई बंदरगाह जानते ही हैं भारत का आपका बेहतरीन बंदरगाह। और नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, चूना पत्थर का उपयोग किस इसमें उद्योग में होता है? चूना पत्थर का उपयोग किस उद्योग में होता है? पटसन, सीमेंट, चीनी, एल्युमिनियम। फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे क्या होगा। तो देखेंगे चूना पत्थर का उपयोग सीमेंट उद्योग में होता है। तो सीमेंट उद्योग का कभी कभी आपको पूछा, उल्टा भी पूछा जाता है, कच्चा माल क्या है? तो चूना पत्थर। सूत्र क्या होता है चूना पत्थर का? C A C O three. Next question को बढ़ेंगे, चीनी उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन है? यानी चीनी उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य सबसे आगे है? ऑप्शन देखिए उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, असम। आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट में दमघुट्टू गैस निम्नलिखित में किसे कहा जाता है? दम घुटने वाला gas, hydrogen sulphide, sulphur dioxide, chlorine, carbon monoxide. तो आंसर आपका हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सी ओ। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, आपका कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, कुछ एडवांस। सबसे पहले आपका क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान दीजिएगा एडवांस क्वेश्चन क्या है। जो आपका अंगोरा ऊन जो होता है, अंगोरा ऊन याद रखिएगा, अंगोरा ऊन, अंगोरा ऊन होता है ये, ये खरगोश से मिलता है। किससे प्राप्त होता है? खरगोश से प्राप्त होता है। और याद रखिएगा पश्मीना ऊन जो होता है भेड़ से, पश्मीना ऊन किससे प्राप्त होता है? भेड़ से प्राप्त होता है, याद रखना है। और आपका एक क्वेश्चन पूछना है, फिर से बताइएगा, भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुआ था? भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुआ था? आज अगर ध्यान दिए होंगे तो आप लोगों को पता ही होगा भोपाल गैस त्रासदी किस हुआ था, तो उन्नीस सौ चौरासी को हम बताए थे, दो तीन दिसंबर की नाइट को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किन शहरों में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है? तो बताना भारत किन शहरों में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है। सबसे पहले भारत में याद होगा मेट्रो की शुरुआत कोलकाता और दिल्ली, याद रखना कोलकाता दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। स्वर्णिम चतुर्भुज संबंधित है। स्वर्णिम चतुर्भुज जो महामार्ग है वो किस किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा ये सड़क मार्ग है जो याद होगा दिल्ली, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ती है। याद रखना ये दिल्ली, मुंबई, देखिए यहाँ दिल्ली और या मुंबई, ये आपका क्या हो जाएगा चेन्नई और यहाँ आपका कोलकाता को जोड़ने वाली है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे। क्वेश्चन देखेंगे क्या है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? अभी तुरंत आपको बताए थे कि कपास यहाँ पर जो था भारत का पहला सूती वस्त्र उद्योग मुंबई में क्यों लगाया गया था, वो बताए थे आपका कारण। तो मुंबई एक बंदरगाह था और भारत का ये सबसे बड़ा बंदरगाह था। नेक्स्ट है, निम्न कौन सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? और देखिए राजमार्ग संख्या टू, राजमार्ग संख्या तीन, राजमार्ग संख्या पाँच, राजमार्ग राजमार्ग संख्या सात, ये बताएंगे फटाफट आंसर क्या हो जाएगा। तो आंसर देखिए ऑप्शन के अनुसार देखेंगे N H seven, N H seven. Next question, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन किस वर्ष किया गया था? तो बताएंगे ऑप्शन उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ अठासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नवासी। आंसर क्या हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी, option A. Next question, Falta विशेष आर्थिक क्षेत्र फाल्टा किस क्षेत्र में है, किस राज्य में है? बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल, उड़ीसा। फटाफट बताएंगे क्या होगा, फाल्टा आपका हो जाएगा पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है? तो याद रखिएगा यहाँ से आपका लघुत्तरीय प्रश्न भी बन जाता है, तो यहाँ से कर लीजिएगा, बहुत ही फेमस ये क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा चार भागों में, चार भागों में कौन? राष्ट्रीय राजमार्ग जिसको हम एन एच कहते हैं, ये कुल सड़क का दो परसेंट है और इसका रख रखाव जो होता है केंद्र सरकार होता है, केंद्र सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, और देखिए नेक्स्ट दूसरा एस एच होता है, ये चार परसेंट होता है और याद रखिएगा इसका रख रखाव कौन करता है? राज्य सरकार करता है। तीसरा देखिए जिला सड़कें जो देखेंगे आपका चौदह परसेंट आपका, तो देखेंगे आपका चौदह परसेंट होता है और इसका रख रखाव जो है राज्य सरकार की ही जिम्मेवारी होता है। और फिर देखेंगे होता आपका ग्रामीण सड़कें, ये अस्सी परसेंट जो सड़कें होती है ग्रामीण होती है। एन एच जो होती है एक राज्य को दूसरे राज्य से जोड़ने का काम करती है। एस एच एक एक राज्य एक जिले से दूसरे जिले को जोड़ने का काम करेगा। जिला एक प्रखंड दूसरे प्रखंड को आपस में जोड़ेगा गाँव वाले को, और गाँव वाले तो जानते हैं छोटे छोटे सड़क होते हैं जो गाँव के क्षेत्र में जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन है? पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से याद रखना भारत का सबसे महत्वपूर्ण राज्य है महाराष्ट्र, वो आपका नगरीकृत राज्य है, सबसे ज़्यादा याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सर्वाधिक विदेशी व्यापार किस मार्ग द्वारा होता है? विदेशी व्यापार जो होता है स्थल मार्ग, वायु मार्ग, समुद्री मार्ग, पाइपलाइन मार्ग। तो आंसर याद कर लेंगे, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। समुद्री मार्ग द्वारा होता है और समुद्री मार्ग का फायदा क्या होता है, उसमें सड़क बनाने का टेंशन नहीं होता, मतलब क्या होगा, उसका खर्चा कम होता है, रख रखाव नहीं करने की जरूरत पड़ता है। नेक्स्ट देखेंगे, स्वर्णिम चतुर्भुज महामार्ग से संबंधित नगर है। तो आपको बताए थे अभी स्वर्णिम चतुर्भुज महामार्ग जो ये आपका एनएच में आता है, जो दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई चार महानगरों को जोड़ती है। देखिए लघुत्तरीय प्रश्न भी पूछा जाए तो आप क्या लिखेंगे, स्वर्णिम चतुर्भुज महामार्ग भारत के चार महानगर दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को जोड़ती है। इसकी कुल लंबाई अंठावन सौ छियालीस किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, भारत को कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया है? सात, पाँच, छः, आठ। आंसर करेंगे फटाफट, भारत को कितने डाक क्षेत्र में बांटा गया? तो आंसर देखेंगे आठ आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा? आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष इंडियन एयरलाइंस को इंडियन नाम दिया गया? किस वर्ष इंडियन जो एयरलाइन था उसका नाम क्या दिया गया? इंडियन। दो हज़ार पाँच, दो हज़ार आपका तीन, दो हज़ार आठ, दो हज़ार देखेंगे आपका छः था पहले ऑप्शन, तो बताएंगे क्या इसका आंसर होगा। आंसर देखेंगे दो हज़ार पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, एन्नौर पतन, एन्नौर पतन भारत किस राज्य में है? गुजरात, गोवा, तमिलनाडु, कर्नाटक। आंसर करेंगे फटाफट, एन्नौर पतन किस राज्य में है? तो याद रखना ना तमिलनाडु। अब आपको हम भारत देखिए दक्षिण भारत में ले चलते हैं, ठीक है। दक्षिण यहाँ से गुजरात, गुजरात में याद रखना कांडला बंदरगाह, गुजरात के साथ महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में याद रखना मुंबई और नहाब सोआ बंदरगाह याद रख लीजिएगा। फिर गोवा में देखेंगे छोटा सा गोवा, और ये गोवा में आपका होता कौन? मारमा गोवा, याद रखना मारमा गोवा। कर्नाटक में देखेंगे मंगलुरु और बेंगलुरु, केरल में देखेंगे कोच्चि आपका। फिर इधर दक्षिण इस साइड देखेंगे पच-, आपका पूरब में जो कर्नाटक यहाँ पर आएगा तमिलनाडु, तमिलनाडु में तीन होता है, एन्नौर याद रखिएगा एन्नौर, तूतीकोरिन, तूतीकोरिन और तीसरा जो होता है आपका चेन्नई। ये तीनों बंदरगाह काम है तमिलनाडु। आंध्र प्रदेश में देखेंगे विशाखापत्तनम जो कि भारत का सबसे गहरा बंदरगाह। फिर उड़ीसा में देखेंगे, उड़ीसा में चलेंगे तो आपका आता है पारादीप बंदरगाह। और फिर आपका यहाँ पश्चिम बंगाल में जाएंगे तो याद रखना कलकत्ता बंदरगाह जो कि हुगली नदी पर है। तो ये स-, इस साइड जितना भी पूरब की ओर है वो आपका बंगाल खाड़ी में है, पश्चिम की ओर जो भी है वो अरब सागर में है, इसको याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कौन है सड़कों का एक वर्ग नहीं है?
ऑप्शन देखिए, पूरब पश्चिम गलियारा, एक्सप्रेस वे, स्वर्णिम त्रिभुज त्रिभुज राजमार्ग, सीमांत सड़कें। तो ये आपको बताए थे, ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर हो जाएगा स्वर्णिम त्रिभुज महामार्ग, ये आपका नहीं है। पूरब पश्चिम गलियारा, पूरब में जो असम है, पूरब में जो असम है, असम में सिलचर और पश्चिम में गुजरात को पोरबंदर को जोड़ती है, ये पूरब पश्चिम गलियारा कहता है। ये असम में सिलचर याद रख लेना है और ना गुजरात में पोरबंदर को जोड़ने वाले ये एन एच में ही आता है। और इसका जो देखेंगे छत्तीस सौ छत्तीस सौ आपका लगभग दस होता है इसका आपकी लंबाई। और फिर ऊपर उत्तर दक्षिण गलियारा देखेंगे आपका श्रीनगर से आपका आता है कन्याकुमारी, जो आपका ये भी एन एच होता है, ये चालीस सौ सोलह किलोमीटर होती है लगभग। तो अब देखना ये, तो ये सब बात सीमांत सड़कें आपको बताए थे, ये आपका ना आपका सीमा पर होता है, सेनाओं के राशन या हथियार पहुंचाने में ये काम आता है, ये इसलिए से बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितना था? नहीं, जब आप देश आज़ाद हुआ था उसमें देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी, ये आपको बताना। फटाफट आंसर अपना कमेंट करेंगे तो आंसर बताएंगे क्या होगा। हम बता देते हैं एक दशमलव चार छः यानी एक सौ छियालीस लाख किलोमीटर याद रखना है। आज़ादी सैंतालीस में हुआ था तो एक सौ छियालीस याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेल मार्ग को कितने जोन में बांटा है? तो ध्यान दीजिएगा, तो ये आपका सोलह हो जाएगा, लेकिन वर्तमान में आपका देखेंगे अठारह हो गया, लेकिन याद रखना ऑप्शन आपका सोलह है, टेक्स्ट बुक में आपका भी सोलह है, लेकिन करंट की बात पढ़ेंगे तो आपका अठारह आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी आपको बताए थे पारादीप बंदरगाह कहाँ में है? तो पारादीप बताए थे आपका आंध्र प्रदेश, ओडिशा, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल। क्या बताए थे? ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, भारत में सबसे ऊंची सड़क कहाँ मिलती है? कहाँ मिलती है? याद रखना है, ऊंची सड़क कहाँ है भारत में, तो याद रखना है क्या होता है, ऑप्शन सी लेह मनाली मार्ग। लेह मनाली मार्ग भारत की सबसे ऊंची सड़क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? स्पेशल सर वीडियो आपका कंपटीशन क्लास के लिए लाए हैं, तो हर एक आपका ट्रिक से आप याद हो जाएगा। ट्रिक क्या, आपका पूरा मैप ही माइंड में बढ़ जाएगा, उसके बाद कभी गलती भी नहीं करेगा। तो पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है ये आपको बताना है, तो फटाफट अपना आंसर कमेंट कीजिएगा। पूर्वोत्तर मुख्यालय कहाँ है? तो देखिएगा पूर्वोत्तर का पूरब और उत्तर, यानी आपका उत्तर प्रदेश में है गोरखपुर। उत्तर प्रदेश में क्या है? गोरखपुर किधर है आपका यहाँ डी, ठीक है। नेक्स्ट है पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? पूर्व और मध्य, तो बिहार में एकमात्र मुख्यालय जो वही बताइएगा, पूर्व मध्य हाजीपुर, पूर्व मध्य हाजीपुर। फिर दक्षिण पूर्व रेलवे का मुख्यालय दक्षिण और पूर्व में होनी चाहिए। ऑप्शन देखिए चेन्नई, कोलकाता, हैदराबाद, सिकंदराबाद। क्या होगा? फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे। कोलकाता, पूर्वी का भी कोलकाता होता है, अलग अलग कोलकाता में देखेंगे दो जोन है।
और एक नया देखेंगे कोलकाता आपका क्या है, आपका मेट्रो भी आ गया है। भारत में रेलवे स्टेशन की संख्या कितनी है? भारत में पूछा जा रहा है कि रेलवे स्टेशन की संख्या कितनी है। ऑप्शन देख लीजिए, इक्कीस सौ तैंतीस, तैंतीस सौ सत्रह, तिहत्तर सौ ग्यारह, उनहत्तर सौ नौ। इसका सही आंसर हो जाएगा उनहत्तर सौ नौ। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय भाग में किस प्रकार के रेल मार्ग बनाए गए हैं? बड़ी लाइन, संकरी लाइन, छोटी लाइन, इनमें से कोई नहीं। फटाफट अपना आंसर कमेंट कीजिएगा। तो ये पतली लाइन है, संकरी लाइन कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन सड़कों का वर्ग नहीं है? ये आपको अभी तुरंत बताए थे, तो इस क्वेश्चन को हमको छोड़ के चलते हैं आगे। आपका इसका आंसर कमेंट करना है लेकिन तो बताइएगा। सबसे लंबी दूरी तय करने वाला रेलगाड़ी का क्या नाम है? Vivek express, Kerala express, Brahmaputra mail, Himgiri express. तो सही आंसर हो जाएगा विवेक एक्सप्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलाहाबाद में किस रेलवे जोन का मुख्यालय है? इलाहाबाद में पूछा जा रहा है किस रेलवे जोन का मुख्यालय है। फटाफट अपना आंसर कमेंट कीजिएगा। यहाँ पर बहुत सा क्वेश्चन बीच में हम छोड़ दिए क्योंकि वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं था। उत्तर मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हुबली में किस जोन का मुख्यालय है? हुबली में, और ये आपका आज का अंतिम क्वेश्चन होने वाला, हुबली में किस देश, किस आपका रेलवे जोन का मुख्यालय है? फटाफट बताएंगे। हुबली कर्नाटक में, कर्नाटक तो आपको मैप पर पढ़े थे, कर्नाटक इस साइड है तो मतलब नीचे है तो दक्षिण भी कहेंगे और इस साइड है तो पश्चिम भी कहेंगे, तो दक्षिण और पश्चिम। हुबली का मुख्यालय कहाँ हो गया? दक्षिण और पश्चिम रेलवे का मुख्यालय हुबली हो गया। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको लाएंगे स्पेशल बिहार का जो आपका भूगोल है वो, उसके बारे में बिहार कृषि पढ़ेंगे, बिहार खनिज पढ़ेंगे, बिहार में आपका जो उद्योग है वो पढ़ेंगे, और फिर देखेंगे बिहार में जो जनसंख्या है वो कैसा है। तो ये सभी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। यदि आज का वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पर आपको प्रत्येक दिन हर विषय का देखिएगा आपका क्लास रेगुलर होते रहता है, तो आराम से आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। तो आज के वीडियो को बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।